बलीदान देना होगा अहम हरद्र प्रद्धमी फिल्म इंडस्ट्री में एक चीज का बहुत ज्यादा इस्तिमार हो रहा है डिफरेंट वराइटी में आने वाले मात्र धाई सो रुपे का यह मेरा हरद्र प्रद्धमी टेक्निकली इसको क्रोमा की कहा जाता है ग्रीन स्क्रीन ही क्यों क्योंकि यह हमारी स्किन टोन से मिक्स नहीं होता इसके इस्तमाल करने के कुछ नियम है पहला नियम बलीदान देना होगा दूसरा नियम ऑबजेक्ट और ग्रीन स्क्रीन पर सही से लाइट जानी चाहिए तीसरा हमारी ग्रीन स्कीन पर शेड़ो नहीं होनी चाहिए अगर shadow है तो post processing में बहुत दिक्कते आती हैं हमारी स्क्रीन पर wrinkles नहीं होना चाहिए साइमन की वीडियो देखने के बाद हमें ये बात तो पता लगी कि उसका background after effect के missing file notification error से mix होता है पहले वो अपना background simple रखता था लेकिन अब वो texture यूज़ करता है एक texture को किसी और screen से अगर blend किया जाए तो हमें नया result मिलता है साइमन ने इसके लिए बहुत बलीदान दिया होगा मैंने भी बहुत बलीदान दिया है मैंने बहुत सारी गोचियां पी इस गोची में अलग ही मज़ा है ये गोची असानी से नहीं मिलती इस गोची के लिए बलीदान देना होता है ग्रीन स्क्रीन को यूज करने के टुटोरियल यूटूब में भतेरे मिल जाएंगे बस आपको सर्च करना है और थोड़ा बलीदान देना है अपने समय का हमें बस इस प्रक्रिया में केटलिस्ट बनना है आपको पहले मास्किंग करनी है और फिर उसके बात अगर ग्रीन स्कीन करेंगे तो वह ज्यादा एफेक्टिव होता है इस ग्रीन स्कीन में अपार शक्ति है यह हमें अमर बना सकती है तुम्हें चुटकी बजा के बलीदान देना होगा लाइट्स मात्र 5000 पे का बलीदान दिया है मैंने इसके बीचे मैं तो पागल था तो गोची पीपी के पीपी के 5000 का बलीदान दे कर आगया आपको बलीदान देने की कोई जरूरत नहीं है आप जुगार कर सकते हैं कैसा भी एलेडी बल्ब टांग सकते हैं और लाइट्स पा सकते हैं ग्रीन स्कीन का दूसरा नाम जुगार ही है मेरी नजरों में तो वीडियो यहीं समाप्त करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना सब्सक्राइब करना थैंक्स फर वाचिंग तुम्हे बलीदान देना होगा भाई तुम्हे बलीदान देना होगा भाई तुम्हे बलीदान देना होगा भाई तुम्हे बलीदान देना होगा मामला सीरियस है कर दो